जय हिंद, मैं हूं अरुण कुमार और आज हम चर्चा करेंगे south china sea के बारे में। South china sea की लोकेशन क्या है, वहाँ पे इतने सारे डिस्प्यूट्स क्यों हैं, इन डिस्प्यूट्स की हिस्ट्री क्या है। साथ ही में हम जानेंगे UNCLOS यानी United Nation Convention on Law of Sea के बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए मेरे साथ शुरू करते हैं south china sea dispute. तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं UNCLOS की, जिसके ऊपर हम लास्ट वीडियो डिटेल से बना चुके हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो को देखने से पहले वो वीडियो जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है उसको देखेंगे तो ये वीडियो आपको अच्छे से ज़्यादा समझ में आएगी। हम एक छोटी सी चर्चा कर लेते हैं UNCLOS के बारे में, United Nation Convention on Law of Sea, जो बोलता है कि अगर कोई देश है उसकी जो समुद्री सीमा है वो किस तरह से नापी जाएगी। तो एक हम BASE LINE बनाते हैं, BASE LINE बनाई जाती है उस देश की जो स्थल सीमा है उसके कटे छटे तटों को सीधा करने के लिए। उस BASE LINE से 12 नॉटिकल माइल की जो दूरी होती है उसे हम कहते हैं TERRITORIAL SEA। इस TERRITORIAL SEA के अंतर्गत सारे कानून बनाने का अधिकार उसी देश को होता है जिस देश के अंतर्गत ये 12 नॉटिकल माइल का क्षेत्र आता है। इस 12 नॉटिकल माइल से अगले 12 नॉटिकल माइल यानी कुल मिला के BASE LINE से 24 नॉटिकल माइल का जो क्षेत्र होता है उसे हम कहते हैं संलग्न क्षेत्र यानी Contiguous ZONE। इस Contiguous ZONE के अंदर कर का कानून, सीमा शुल्क का कानून बनाने का अधिकार इसी देश का होता है। इसके आगे का जो समुद्र होता है उसे हम कहते हैं EEZ। EEZ बोले तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन, यानी BASE LINE से लेकर 200 नॉटिकल माइल तक का जो क्षेत्र ये वाला है इसे हम कहते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन, अनन्य आर्थिक क्षेत्र। और इस अनन्य आर्थिक क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ब्लू इकोनॉमी से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो मत्स्य का उद्योग हो यानी फिशरीज़ हो, चाहे वो ऑयल हो, चाहे वो नेचुरल गैस हो या और भी कोई रिसोर्सेज हो, उन सारे रिसोर्सेज पर जो अधिकार होता है वो इसी देश का होता है। ये हमने शॉर्ट में जाना UNCLOS, United Nation Convention on Law of Sea, जो कि माना जाना चाहिए। अब तक 113 देशों ने इस UNCLOS पर साइन किए हुए हैं। और जो आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे South China Sea, South China Sea के आसपास में जितने भी सारे देश आते हैं उन्होंने इस UNCLOS पर यानी समुद्र के अंतर्राष्ट्रीय कानून पर हस्ताक्षर किए हुए हैं। फिर भी यहाँ पर बहुत सारा डिस्प्यूट बना हुआ है। मैप में जो आपको दिखाई दे रहा है ये है south china sea. इसकी अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये प्रशांत महासागर के अंतर्गत आने वाला एक समुद्र है। South china sea दुनिया में 5 महासागर हैं: प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर और दक्षिण महासागर। उन महासागरों में बहुत सारे सागर भी हैं। उन सागरों में सबसे बड़े सागरों में से south china sea का नाम भी आता है। अगर हम south china sea से सीमा बनाने वाले देशों की बात करें तो ये चाइना है जिसकी कैपिटल आपको बीजिंग दिखाई देगी। ये है वियतनाम, वियतनाम की कैपिटल है हनोई।
यहाँ पे आपको मलेशिया एक देश दिखाई देता है जिसकी कैपिटल है कुआलालंपुर। एक छोटा सा देश यहाँ पे दिखाई देगा जिसे हम कहते हैं ब्रुनई। ब्रुनई की कैपिटल है बंदर सेरी बागवान। और ये एक आर्किपेलागो आपको दिखाई देगा, ये है फिलीपाइंस और इसकी कैपिटल है मनीला। तो कुछ इस तरह से लोकेशन हो जाती है south china sea की। South china sea यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स भी हैं और कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन भी हैं। जैसे यहाँ पे है Gulf of Tonkin. Gulf of Tonkin, Tonkin की खाड़ी, ये चाइना और वियतनाम के बीच में पड़ती है। एक आपको यहाँ पर आइलैंड मिलेगा जिसका नाम है हिनान आइलैंड, जो कि चाइना का आइलैंड है। ताइवान के बारे में तो हम डिस्कस ऑलरेडी कर ही चुके हैं। ये एक आइलैंड्स का ग्रुप है जिसे हम बोलते हैं पार्सल आइलैंड, ये भी south china sea के अंतर्गत आता है। स्पार्टी आइलैंड्स, ये भी south china sea के अंतर्गत ही आता है। दो मैंने आपको आइलैंड से ग्रुप बताया। यहाँ पर एक स्ट्रेट है जिसको हम बोलते हैं लुजोन स्ट्रेट। लुजोन स्ट्रेट ये जो सागर है ये फिलीपाइंस सागर है और ये साउथ चाइना सागर है। साउथ चाइना सागर को फिलीपाइंस सागर से जोड़ने का काम करती है लुजोन स्ट्रेट। ये लुजोन स्ट्रेट है और लुजोन स्ट्रेट ताइवान और मनीला किसकी कैपिटल है? फिलीपाइंस। तो फिलीपाइंस और ताइवान के बीच में पड़ती है। फिलीपींस का जो सबसे उत्तरी वाला आइलैंड है उसको लुजोन कहा जाता है, उसी के नाम पर इस स्ट्रेट का नाम लुजोन स्ट्रेट पड़ा है। आई होप आपको समझ में आई होगी लुजोन स्ट्रेट। जिस तरह से लुजोन स्ट्रेट है बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे आपको एक स्ट्रेट दिखाई देगी जिसे हम बोलते हैं ताइवान स्ट्रेट। देखिए ये ताइवान स्ट्रेट है ऊपर की तरफ, यहाँ पे ताइवान स्ट्रेट है। ये चाइना और ताइवान के बीच में पड़ती है। South china sea को ईस्ट चाइना सी से जोड़ देती है। ताइवान के और उत्तर में आपको जाएंगे तो आपको ईस्ट चाइना सी मिलेगा। ऐसे ही यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है जहाँ से कि बहुत सारा मरीन ट्रैफिक गुजरता है। इस स्ट्रेट का नाम है स्ट्रेट ऑफ मलक्का। नीचे वाला देश है इंडोनेशिया, ये है मलेशिया और ये है सिंगापुर। इन तीनों देशों के बीच में पड़ती है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, मलक्का की जल संधि। यहाँ पे आपको गल्फ ऑफ थाईलैंड भी दिखाई देगा, लेकिन ये south china sea का हिस्सा नहीं है। आई होप आपको south china sea की लोकेशन के बारे में समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं south china sea का इतना इम्पोर्टेंस क्यों है। तो south china sea से होकर विश्व का सबसे बड़ा जो समुद्री व्यापार मार्ग है वो गुजरता है। ये जो समुद्री व्यापार मार्ग है इसके थ्रू बहुत सारे क्रूड ऑयल का ट्रेड करा जाता है। इवन 2016 के आंकड़े हम देखें तो 15 मिलियन बैरल पर डे के हिसाब से यहाँ से क्रूड ऑयल का जो क्रूड ऑयल का निर्यात या आयात किया जाता है, स्पेशली आसियान कंट्रीज़ और चाइना, ताइवान, जापान और यूएस पैसिफिक कोस्ट वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे सारे का सारा क्रूड ऑयल मंगाया जाता है। कहाँ से आता होगा ये क्रूड ऑयल? ये आता है कहाँ से? मिडिल ईस्ट से। इसके अलावा दुनिया में जितना भी समुद्री मार्ग से, समुद्री रास्ते से व्यापार होता है, उसका एक तिहाई व्यापार जो है वो केवल south china sea में ही होता है। वार्षिक जितना भी व्यापार समुद्री रास्ते से दुनिया में होता है उसका एक तिहाई व्यापार केवल south china sea के रास्ते से होता है। ये जो मैंने आपको बताया, ये जो सी रूट है इसी से होता है। चाइना की जितनी भी एनर्जी इंपोर्ट करता है, जैसा कि आपको पता है चाइना बहुत ज़्यादा एनर्जी का इंपोर्ट करता है, उसका लगभग 80 परसेंट इम्पोर्ट केवल south china sea के रास्ते से ही होता है। उसके अलावा 39.5% ऑफ चाइना का टोटल ट्रेड, चाइना का जितना भी बिजनेस दुनिया के साथ होता है उसका लगभग 40% व्यापार इसी south china sea वाले मार्ग से होता है। इन सब बातों से आपको समझ में आ रहा होगा कि south china sea दुनिया का एक मुख्य व्यापारिक मार्ग है, समुद्री मार्ग है, और इसकी लोकेशन जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाती है, स्पेशली चाइना की दृष्टि से। जैसा मैंने आपको बता दिया, ये पैसिफिक ओशियन का हिस्सा है और दुनिया के सबसे बड़े सागरों में से एक है। इसके किनारे पर लगने वाले जो देश हैं वो China, Taiwan, Vietnam, Malaysia, Brunei और फिलीपाइंस है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चाइना, ताइवान, इसको बोलते हैं रिपब्लिक ऑफ चाइना, इसको बोलते हैं पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। ये है वियतनाम, यहाँ पे मलेशिया है, ये छोटा सा देश है ब्रुनई, और ये फिलीपाइंस। इतने सारे देश south china sea के किनारे पर आते हैं। यहाँ पे डिस्प्यूट किस चीज़ को लेकर है, तो डिस्प्यूट जिस चीज़ को लेकर है वो है नंबर एक spartely island. यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये है spartely island. इस स्पार्टी आइलैंड्स को लेकर यहाँ पे डिस्प्यूट यानी मतभेद बना हुआ है। दूसरा है पार्सल आइलैंड। पार्सल आइलैंड कहाँ पर है, देखिए ये है पार्सल आइलैंड। इस पार्सल आइलैंड को लेकर भी south china sea में मतभेद गतिरोध की स्थिति बनी हुई है। उसके बाद है स्कारबोरो आइलैंड। स्कारबोरो आइलैंड कहाँ पर है, तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई देगा स्कारबोरो आइलैंड फिलीपींस के पास में। इसको लेकर भी गतिरोध बना हुआ है। गतिरोध क्यों बना हुआ है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके बाद गल्फ ऑफ टोकिन, यहाँ पे जैसा मैंने आपको बताया था जो खाड़ी है यह है गल्फ ऑफ टोकिन। इस गल्फ ऑफ टोकिन को लेकर भी चाइना और वियतनाम में गतिरोध बना हुआ है। उसके अलावा कुछ यहाँ पे छोटे छोटे रीफ्स आइलैंड्स हैं, कुछ समुद्र के किनारे हैं और भी बाकी चीज़ें हैं south china sea में, उनको लेकर भी यहाँ पे गतिरोध बना हुआ है। Nine dash line क्या है चाइना की, ये हम अभी आगे समझेंगे। अभी आपने समझा कि गतिरोध बना हुआ है south china sea में। गतिरोध बन रहा है क्यों, गतिरोध बनने के कारण क्या है? ऐसा कुछ स्पेशल तो होगा south china sea में जिसके कारण यहाँ पे जो क्लेम करने वाले राष्ट्र हैं वो क्लेम कर रहे हैं। सबसे बड़ा कारण है राइट ऑफ फिशिंग, जो कि E E Z special economic zone, जो कि समुद्र का अंतर्राष्ट्रीय कानून है, किसी भी देश की सीमा से लेकर 200 नॉटिकल माइल तक वो देश वहाँ के फिशरीज, क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस का पूर्ण अधिकार रखता है। तो यहाँ पे फिशिंग का अधिकार, क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के मिलने की बहुत अधिक संभावना है south china sea में। इसके अलावा इसकी एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन तो है ही, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा शिपिंग का रूट है, तो उस पर कंट्रोल बनाए रखने के लिए सारे देश इसमें इंटरेस्टेड रहते हैं अपना अपना क्लेम जताने में। और समुद्री सुरक्षा को लेकर भी यहाँ पे जो राष्ट्र हैं आसपास के, उनमें गतिरोध बना हुआ है और उनका इंटरेस्ट भी है कि समुद्री सुरक्षा बनी रहे, जिसका ज़्यादा जितना एरिया होगा उसकी सुरक्षा उतनी ही ज़्यादा होगी। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, अगर किसी देश को, किसी राष्ट्र को एक छोटा सा आइलैंड भी मिल जाता है किसी भी समुद्र के अंदर, तो उस आइलैंड से 200 नॉटिकल माइल तक का, 200 नॉटिकल मील, समुद्री मील तक की दूरी ई ई जेड के तहत उस राष्ट्र की हो जाती है। तो इसके अंदर जो छोटे छोटे आइलैंड है south china sea के अंदर, south china sea के अंदर जो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, उन आइलैंड्स पर अगर किसी देश का, किसी राष्ट्र का कब्जा हो जाता है या वो कर लेता है तो काफ़ी बड़ा एरिया उसको मिल जाता है। यही है मुख्य कारण south china sea में, south china sea में जो मुख्य कारण है झगड़े का वो यही है, आइलैंड पर कब्जा करो और उससे 200 नॉटिकल माइल का हमारा हिस्सा हो जाए। अब देखिए ये Nine Dash Line चाइना है। चाइना बोलता है कि मेरा जो समुद्र है south china sea वो इतना है, उसने Nine Dash Line खींच रखी है, आपको यहाँ भी दिखाई देगी ये Nine Dash Line. इतना एरिया क्लेम करा जा रहा है चीन के द्वारा। चीन बोलता है कि south china sea का इतना हिस्सा मेरा है, हालाँकि उसने U N C L O S United Nation Convention on Law of Sea पर साइन किया हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ वो इस चीज़ को नहीं मान रहा है। ऐसा क्यों है, हम वीडियो में आगे जानेंगे। दूसरा देश है वियतनाम। वियतनाम बोलता है, देखिए ये ब्लू वाली लाइन जो आपको दिख रही है ये पूरे का पूरा एरिया मेरा है। अब इसका एरिया इतना बड़ा क्यों है, इसके अंदर पार्सल आइलैंड और spartely island आ रहे हैं। कितने एरिया पर क्लेम कर रहा है ये, ये पूरे एरिया पर वियतनाम क्लेम करता है। इसके क्लेम का क्या कारण है वो भी हम वीडियो में आगे जानेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो राष्ट्र बच जाते हैं, जैसे मलेशिया, मलेशिया क्लेम करता है अपना ई ई जेड जो कि 200 नॉटिकल माइल तक है। बोलता है कि समुद्र के कानून के हिसाब से जो मेरा होना चाहिए वो मेरा है। लेकिन दिक्कत यहाँ ये हो जाती है कि मलेशिया का जो क्लेम किया वाला, क्लेम किया जाने वाला क्षेत्र है उसमें यहाँ पे वियतनाम भी आ जाता है और चाइना भी आ जाता है, तो यहाँ पे एक डिस्प्यूट बन गया। उसी तरह से जो वियतनाम ने क्षेत्र क्लेम कर रखा है उस क्लेम के अंदर चाइना की Nine Dash Line आ जाती है, यहाँ पर भी डिस्प्यूट बन गया। उसी तरह से फिलीपींस बोलता है कि मेरा भी जो एरिया है वो ई ई जेड वाला जो एरिया है वो मेरा एरिया है, यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन। लेकिन इस स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर यहाँ पे देखेंगे आप चाइना की Nine Dash Line एंटर हो गई है और वियतनाम के द्वारा क्लेम किए जाने वाला क्षेत्र एंटर हो गया है, तो यहाँ पर भी डिस्प्यूट बन जाता है। इसी तरह से ब्रुनई बोलता है, जो ब्रुनई छोटा सा देश है, यहाँ पे ब्रुनई, ब्रुनई बोलता है कि भैया 200 नॉटिकल माइल क्षेत्र तो मेरा भी होना चाहिए, ये वाला 200 नॉटिकल माइल क्षेत्र तो मेरा भी होना चाहिए। तो ब्रुनई का जो क्षेत्र है वो चला जा रहा है चाइना, चाइना जो क्लेम कर रहा है, फिलीपींस जो क्लेम कर रहा है, वियतनाम जो क्लेम कर रहा है, वहाँ तक पहुँच जा रहा है। तो इस तरह से सभी देशों में एक दूसरे से डिस्प्यूट बना हुआ है। डिस्प्यूट का मेन कारण जो है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, चाइना की Nine Dash Line. तो भैया ये Nine Dash Line क्या बीमारी है, चलिए इसको हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखिए जब चलिए तो अब हम बात करते हैं कि South China Sea में जो इतने सारे देश क्लेम कर रहे हैं उस क्लेम को करने का कारण क्या है। जैसा आपको पता है द्वितीय विश्व युद्ध जब हुआ तो द्वितीय विश्व युद्ध में दो पावर थी, एलाइड पावर और एक्सिस पावर। एलाइड पावर जिसको लीड करता था यूएसए विद रशिया, उस टाइम पे यूएसएसआर हुआ करता था, एंड उसके साथ में था यूके प्लस फ्रांस। जो एक्सिस पावर था वहाँ पे आपको मिलेगा इटली, जापान और जर्मनी। तो जो जापान जब इस द्वितीय विश्व युद्ध को में था, लड़ाई कर रहा था, तो आसियान वाला जो क्षेत्र था, साउथ ईस्ट एशिया वाले क्षेत्र में जापान काफ़ी अधिक ज़्यादा हैवी हो गया, ज़्यादा खतरनाक तरीके से युद्ध करता है, ज़्यादा पावर में आ जाता है और पूरे साउथ ईस्ट एशिया को अपने कब्जे में ले लेता है। और South China Sea पर सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम पर किसका कंट्रोल था? जापान का कंट्रोल था। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म हो गई तो एक ट्रीटी करी गई, उसका नाम था ट्रीटी ऑफ सैन फ्रांसिस्को, जो कि 1951 में की गई थी। इसको हम ट्रीटी ऑफ सैन फ्रांसिस्को बोलते हैं या जापान और फ्रांस के बीच में होने वाली संधि भी बोलते हैं। क्यों करी गई थी? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद करी गई थी। जो एक्सिस पावर के देश थे उनको, उनसे जो उनके उनके द्वारा अधिकृत क्षेत्र था उस अधिकृत क्षेत्र को वापस लिया गया और जापान को भी अपना क्लेम छोड़ना पड़ा South China Sea पे। जब South China Sea से जापान ने क्लेम छोड़ दिया तो अब इस छोड़े गए क्लेम को पर जो जो South China Sea से जापान ने बोला कि गिव अप कर दिया, सारा South China Sea छोड़ दिया, तो अब क्लेम करता है चाइना। चाइना बोलता है कि भाई South China Sea मेरा है इलेवन डैश लाइन के तहत। अभी देखिए मैंने आपको Nine Dash Line बताया था, लेकिन यहाँ पे चाइना बोल रहा है इलेवन डैश लाइन। पहले वो इलेवन डैश लाइन बोलता था। इलेवन डैश लाइन क्या है? तो चाइना में एक पार्टी हुआ करती थी, कुओमिंतांग पार्टी। कुओमिंतांग पार्टी, कुओमिंतांग पार्टी क्या है? वहाँ की एक नेशनलिस्ट पार्टी थी जो सुन यात सेन ने बनाई थी। सुन यात सेन कौन है? सुन यात सेन ने काम किया था चाइना को एकीकृत करने का। हालांकि बाद में कुमिंतांग गवर्नमेंट जब बनी तो ये पार्टी भी दो हिस्सों में टूट जाती है, एक नेशनलिस्ट और कम्युनिस्ट। इसके बारे में मैं डिटेल से आपको चाइना ताइवान ताइवान डिस्प्यूट वाली जो वीडियो बनाई थी उसमें मैं बता चुका हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल आपको समझना है कि कुमिंतांग जो गवर्नमेंट बनी थी, सुन यात सेन जिसको लीड कर रहे थे, उन सुन यात सेन ने एक मैप बनाया था अपनी हिस्ट्री के आधार पर चाइना को एकीकृत करने के लिए, और उस मैप में South China Sea को दिखाया गया था चाइना का हिस्सा। तो उसी के आधार पे क्लेम करता है चाइना कि भाई जो क्योमिंतोंग गवर्नमेंट रही है उसने जो मैप बनाया हिस्ट्री के आधार पर, उसमें South China Sea जो है वो चाइना का हिस्सा था, इसलिए इलेवन डैश लाइन को वो मानता था उन्नीस सौ इक्यावन में। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठावन में उसने इलेवन डैश लाइन को थोड़ा कम कर दिया और अब वो बोलता है कि Nine Dash Line उसने बनाई हुई है। Nine Dash Line के अंतर्गत जितना भी South China Sea आता है वो सारे का सारा चाइना का है, ऐसा चाइना बोलता है। उसके अलावा क्या है, zenava accord होता है उन्नीस सौ चौवन में। zenava accord क्या चीज़ है, तो देखिए इंडो चाइनीज़ वार होता है। इंडो चाइनीज़ वार में जब ख़त्म हो जाता है तो जो वियतनाम होता है वो दो हिस्सों में टूट जाता है। उस उस लड़ाई पर हम डिटेल में नहीं जाएंगे। एक होता है साउथ वियना वियतनाम, एक होता है नॉर्थ वियतनाम। नॉर्थ वियतनाम जो कि मेनली चाइना का ही इन्फ्लुएंस वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, और साउथ वियतनाम, इन दोनों देशों की सीमा निर्धारित करी जाती है एक लाइन के द्वारा। वो लाइन कौन सी थी, वो है सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन। लगभग वो लाइन यहाँ से जाएगी, सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन। तो ऐसा बोला जाता है zenava accord उन्नीस सौ चौवन में कि जो सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन है उसके दक्षिण में जितना भी सागर है, सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन के दक्षिण में जितना भी सागर है वो साउथ वियतनाम के अंतर्गत आएगा। और इस सेवनटीन्थ पैरेलल के दक्षिण में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा marshal island और यहाँ पे आपको दिखाई देगा spartely island. तो दोनों ही आइलैंड का जो ग्रुप है वो south china sea में पड़ता है, जो कि इस अकॉर्ड के अंतर्गत, zenava accord के अंतर्गत वियतनाम को मिल जाता है। तो वियतनाम अपना क्लेम करता है कि भैया ये zenava accord हुआ था उसके तहत जो ये वाला हिस्सा है वो तो मेरा है। तो ये क्लेम कौन करता है, वियतनाम। चाइना क्या बोलता है, Nine dash line जो है उसके हिसाब से ये सागर मेरा है जो मेरे Nine dash line के अंतर्गत आ रहा है। वियतनाम बोलता है zenava accord के हिसाब से जितना क्षेत्र आ रहा है वो मेरा है। मलेशिया बोलता है, देखिए मलेशिया का जो ज्योग्राफिकल लोकेशन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मलेशिया कुछ इस तरह से फैला हुआ है, यह है मलेशिया। तो मलेशिया बोलता है मेरी ज्योग्राफिकल लोकेशन ऐसी है कि जो जितना भी क्षेत्रीय समुद्र वाला आता है दोनों एंड के बीच में वो तो मेरा होना ही चाहिए मेरी भौगोलिक स्थिति के हिसाब से। तो मलेशिया अपना मलेशियन कॉन्टिनेंट जो है उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से अपना क्लेम करता है। इंडोनेशिया बोलता है कि भैया ई ई जेड को मानो। इंडोनेशिया कहाँ है, इंडोनेशिया, ये इंडोनेशिया। इंडोनेशिया बोलता है कि भैया ई ई जेड को मानो और जो मेरा हिस्सा आ रहा हो मुझे दे दो। उसी तरह से फिलीपींस, ब्रुनई और ताइवान। फिलीपींस बोलता है कि भैया ई ई जेड को मानो, मेरा हिस्सा मुझे दे दो। बी ब्रुनई बोलता है ई जेड जो समुद्र का अंतर्राष्ट्रीय कानून है उसके हिसाब से जो आता है दो सौ नॉटिकल माइल्स तक वो मुझे मिलना चाहिए। और ताइवान, ताइवान क्या बोलता है, ताइवान यहाँ पे बोलता है कि वो तो ताइवान तो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी जो आज की मुख्य चाइना है उसको मानता ही नहीं है। वो बोलता है कि जो Nine dash line है वो हमारी है, हमारी पार्टी हुआ करती थी, इसकी ने Nine dash line को बनाया है। तो ताइवान बोलता है कि ये जो चाइना क्लेम कर रहा है वो गलत है, ये सारा सा का सारा south china sea जो है वो ताइवान का है, क्योंकि ताइवान चाइना को नहीं मानता और ताइवान चाइना को ताइवान को नहीं मानता है according to one China policy. इसके बारे में भी हम डिटेल से बात कर चुके हैं, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो I hope आपको पता चला होगा कि इतना सारा डिस्प्यूट क्यों बना हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।